हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग अपने जीवन में काफ़ी कुछ अच्छा कर रहे होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे एस्पेक्ट के बारे में बात करने वाले हैं। अ, कहते हैं ना, ये एक ऐसा लड्डू है जो खाए वो पछताए, जो ना खाए वो पछताए। सो bluetooth connectivity फीचर्स के बारे में जो है हम लोग बात कर रहे हैं। आजकल आप लोगों ने देखा होगा, चाहे आप छोटी से छोटी सौ सौ सीसी वाली bikes भी उठा के देख लें तो वो भी क्लेम कर रही हैं कि भाई हमारे अंद-, पास जो है bluetooth connectivity है, इससे आपको टर्न बाय टर्न navigation देखने को मिलेगा। एंड, uh, छोटी सीसी में तो है और फिर साथ में हायर सीसी में भी है। And most of the people initially what they do is कि भाई bluetooth connectivity तो चाहिए ही चाहिए, टर्न बाय टर्न navigation चाहिए, हाईवे पे खो गए तो ठीक है, लॉन्ग ट्रिप्स पे जाना है। लेकिन रियलिटी कुछ अलग ही है जो कि मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूँ। एंड, uh, मैंने दोस्तों लगभग यहाँ पे जो है दस हज़ार किलोमीटर जो है अपने बाइक पे कंप्लीट कर ली है उसके बेसिस के ऊपर। एंड बिलीव मी, इसमें से जो सत्तर परसेंट है, लगभग सात हज़ार जो किलोमीटर है वो ज़्यादातर लंबी लंबी राइड्स पे ही है, जैसे कि दो हज़ार किलोमीटर की राइड, पाँच सौ किलोमीटर की राइड, छः सौ किलोमीटर की राइड, ऐसा है, ठीक है। और सिटी यूजेज जो नॉर्मली ऑफिस ऑफिस जाते हैं वो सब तो है ही है। तो इसके बेसिस के ऊपर मैं आप लोगों को यहाँ पे मेरे कुछ हार्श एक्सपीरियंस बताने वाला हूँ bluetooth connectivity के बारे में। देखिए, कुछ स्टैट्स पता करने हैं, जैसे कि आपको अपने मोबाइल पे ही पता करना है कि भाई मैं कहाँ कहाँ गया था, तो ठीक है, ब्लूटूथ पेयरिंग आप अपने बाइक से कर लो, आपको जो है पता लग जाएगा कि मैंने आज इतना किलोमीटर ट्रैवल किया, उतना किया, ठीक है। तो दैट्स ए थिंग। फिर उसके बाद में एक और चीज़ आती है यहाँ पे, जैसे कि माइलेज कितना दिया, ये पता करना है तो you can do it, ठीक है, ये सब चीज़ हैं। और फिर किसी को ये लोग क्लेम करते हैं कि भाई इसमें कनेक्टिविटी फीचर के नाम पे आप किसी को कॉल कर सकते हैं, टेक्स्ट कर सकते हैं, लेकिन रियलिटी तो यही है यार कि आप रोड के बीचों बीच में हो जहाँ पे शोर गुल है, ठीक है, आप क्या करोगे? आप चुपचाप साइड में गाड़ी पार्क करोगे, because कहीं, अ, ऐसी उल्टी सीधी जगह पार्क कर दी तो गाड़ी ठुक भी सकती है, तो साइड में पार्क करोगे। तो इससे अच्छा वो ब्लूटूथ की मदद से एसएमएस कॉल करने से अच्छा सीधा मोबाइल से उठा के आप कर सकते हैं और आपको वही करना चाहिए। That's the only legit way. और because शोर इतना होता है ना, देखो, अ, ये जो आवाज़ होती है ना मोबाइल के स्पीकर से, ये जब आप घर में बैठे हैं तब अच्छी लगती है, लेकिन जब आप हाईवे पे जाते हैं ना, it's not at all clear, ठीक है। तो ये एक चीज़ होती है। फिर उसके बाद बारी आती है दोस्तों, यहाँ पे एक और चीज़ आती है navigation को लेके। तो यार navigation में, अ, मेरे पास honda highness है, उसकी प्लेलिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वहाँ पे आप चेकआउट करना, पूरे मैंने जो वीडियोस बनाए हुए हैं। तो टॉप मॉडल मैंने लिया because उसके अंदर bluetooth connectivity फीचर था, और उसके अंदर एक और ऐसी चीज़ थी दोस्तों, that is the dual horn. Because standard model में डुअल, अ, हॉर्न नहीं आ रहा था, सिंगल हॉर्न आ रहा था, और मुझे डुअल हॉर्न चाहिए थे, और साथ में मुझे लगा bluetooth connectivity भी मिल रही है, and I was very very excited for that. लेकिन ये चीज़ उतनी भी ज़्यादा अच्छी नहीं है। देखो मैं अपने एक्सपीरियंस से बता देता हूँ। देखिए क्या होता है, हाईवे पे जाते हो, ठीक है, हाईवे पे जाते हो और हाईवे का एक ही सिद्धांत है कि आपको गाड़ी अच्छे स्पीड पे चलानी है, मतलब ओवर स्पीड नहीं, अच्छी खासी स्पीड पे, जितना कि आप सिटी स्पीड पे नहीं चलाते हो। और वहाँ पे क्या होता है कि जैसे ही आप अपने मोबाइल को अपने बाइक के ब्लूटूथ से जोड़ना चालू करते हो ना, तो टर्न बाय टर्न navigation वो देता है। वो ऐसा नहीं है कि आपकी जो डिस्प्ले है पूरा वो बता रही है कि साइड में रोड कैसे हैं, आप कहाँ जा रहे हो, और वो क्या करेगा, आपको 750 मीटर पे लेफ़्ट टर्न लेना है, ठीक है, या फिर 200 किलोमीटर पे लेफ़्ट टर्न लेना है, ऐसा वो सब बताते रहेगा आपको। और वो कैसे बताएगा, अगर मोबाइल है तो मोबाइल पे स्पीकर पे बताएगा, और अगर मोबाइल ब्लूटूथ वाले ईयरफोन से कनेक्ट है तो उस पर बताएगा। और मुझे नहीं लगता दोस्तों कि ज़्यादातर लोग कंफर्टेबल होंगे वायरलेस ईयरफोन्स पहनने में when they are on the ride. You are there to enjoy, right? You are there to enjoy, you are not there to attend the calls of anyone. और अगर आपको अटेंड भी करना है तो आप साइड में गाड़ी रोक के आराम से बात करते हैं, राइट? तो ये एक लॉजिक मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आया। लेकिन हाँ, uh, क्या कुछ चीज़ें अच्छी हैं मैं आपको बता देता हूँ। देखो, दो चीज़ें होती हैं, एक होता है अपना टैंक बैग, ठीक है, होंडा का मैंने टैंक बैग लिया हुआ है, उसके अंदर जो टैंक बैग है उसकी भी, उसकी वीडियो की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। उसमें क्या होता है कि टैंक बैग के आगे प्लास्टिक कवर है, उसके अंदर मोबाइल रखो, आपको अपने गूगल मैप्स भी दिखेंगे और आप ऑपरेट भी कर सकते हो उसको। तो इससे होता क्या है कि कम दूरी के लिए आपको जाना है, अगर ट्रिकी रास्ते हैं तो उससे देख लो, आपको इजीली समझ में आ जाएगा आपकी पोजीशन कहाँ है, आप कहाँ पे हो, ठीक है, वो एक चीज़ होती है। और एक और चीज़ होती है, हाईवे पे आप जाते हो ना यार, क्रिस्टल क्लियरली लिखा होता है शिरडी 73 किलोमीटर्स अवे, ठीक है, Shirdi 50 kilometres away, Shirdi just 10 kilometres away, for Shirdi take left turn, ऐसे करके आजकल क्रिस्टल क्लियर लिखा होता है। बाय नो चांस आप कहीं घूम सकते हो, सिटी के अंदर आप घूम सकते हो, वो भी किसी से पूछोगे तो बता दोगे, ठीक है, इतना टफ नहीं होता सिटी में भी, मतलब सिटी में घूमना बहुत कठिन है, इट्स वेरी ईजी, सिटी में घूमना it's not at all easy, ठीक है, इट्स वेरी हार्ड. और हाईवे पे तो आप बिल्कुल घूम नहीं सकते हो। सो, मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप प्योर राइडिंग एक्सपीरियंस चाहते हो ना, टर्न ऑफ द ब्लूटूथ, ठीक है, और हाईवे पे ही ट्रैवल करोगे अगर दूर जा रहे हो तो आज, क्योंकि आजकल हर जगह हाईवे जैसे ही रोड हो गए हैं for the majority of the distance, for the majority of the long distance, तो कुछ अब फर्क नहीं पड़ता यार, गुम जाओगे, कहाँ टर्न लेना है, रॉन्ग टर्न लेना है, ये सब पुराने दिनों की बातें हैं। और मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ, आप टर्न लोगे ना, वहाँ से भी कोई ना कोई रास्ता जहाँ आपको जाना है वहाँ के लिए निकल आएगा मोस्ट लाइकली, because यही ब्यूटी ऑफ द राइड है। आप जाते हो, आप कभी कभार राइट टर्न लेते हो, कभी कभार आप लेफ्ट टर्न लेते हो, मोस्ट ऑफ द टाइम आप सही टर्न ही लेते हो, ठीक है, लेकिन कभी कभार गलत टर्न ले लिया भी तो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, कोई पहाड़ टूट के नहीं आने वाला है, ठीक है, कि गलत टर्न ले लिया। तो इसलिए इस गिमिक को आपको बाय डिफॉल्ट कंपनी दे रही है।
Because वो कुछ और प्रीमियम फीचर्स हैं जो कि वो सिर्फ वो टॉप मॉडल में डालती है, तो ब्लूटूथ के कारण वो उसको चलो जाने दो, ब्लूटूथ भी लगे हाथ दे देते हैं। It just like कि समोसे कचौरी में बेच रहा हूँ तो दोनों साथ में लेने पड़ेंगे, ठीक है। तो आपको समोसे पसंद है तो आपको कचौरी भी लेनी पड़ेगी, कचौरी पसंद है आपको समोसे भी यहाँ पे लेने पड़ेंगे। तो ये कंपनी जो है यहाँ पे कर रही है। एंड एक और चीज़ आप लोग कर सकते हैं, मोबाइल होल्डर। और हाँ, मोबाइल होल्डर का केस मैं बता देता हूँ। देखिए क्या होता है ना कि प्रीमियम bikes छः लाख, सात लाख, आठ लाख, नौ लाख, दस लाख, प्रीमियम bikes में क्या होता है, कंपनीज जो एसेसरीज देती हैं ना, खुद की तरफ से जो एसेसरीज देती हैं वो काफ़ी अच्छे क्वालिटी की होती हैं और महँगी होती हैं, जाहिर सी बात है, और एकदम ट्रू टू फिनिश होती है। अ, मैंने दोस्तों एक व्लॉग देखा था दीप का, दीप सचिन रांजन करके, उनके, उनकी बी डब्ल्यू में उन्होंने जो मोबाइल होल्डर लगाया हुआ है वो officially B W, B B M W का है, ठीक है। तो जो फिटिंग जो उनके मोबाइल होल्डर में मैंने देखी, it's vlog देख के मतलब मुझे लग रहा था कि भाई वो जो उसी चीज़ के लिए बनाया गया है, सो that gives you खुद ही कॉन्फिडेंस। लेकिन जो बजट bikes होती है ना, बजट bikes मतलब 300-400 भी मान के चलो, मोबाइल बाइक वर्ल्ड में मैं बात कर रहा हूँ, तो इसमें क्या होता है, थर्ड पार्टी एसेसरीज आती हैं और थर्ड पार्टी एसेसरी बनाई जाती है जनरल रूल के हिसाब से। वो ऐसा नहीं है कि आपकी बाइक ऐसी है तो इस हिसाब से वो बना के देगा, नहीं, वो कोशिश करेगा कि ऑलमोस्ट सब bikes में जो है आराम से फिट हो जाए बिना किसी दिक्कत के। तो वहाँ पे दिक्कत वाला काम है, because finish, finish ऐसी होती है कि उतना ज़्यादा वो कॉन्फिडेंस नहीं देती। तो इससे होता क्या है कि मज़ा नहीं आता, ठीक है। मोबाइल होल्डर आप लगा रहे हो और मोबाइल होल्डर अगर आप ले रहे हो तो मेक श्योर कि एक अच्छी क्वालिटी का है, ड्यूरेबल है। और अल्टीमेट मुझे एक ही चीज़ लगी यहाँ पे दोस्तों कि लंबे राइड पे है, मालूम है कि 200-300 किलोमीटर तक कोई टर्न नहीं है और ऊपर बड़े-बड़े अक्षर में लिख के आ, आ रहा है, अंधा भी पढ़ लेगा, इतना वो लिख के आ रहा है कि भाई ये इतना किलोमीटर दूर है, तो उस केस में तो आपको बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है। चुपचाप मोबाइल को अंदर में रखो यहाँ पे और अपनी राइडिंग पे फोकस करो और आस पास के जो नज़ारे हैं, because इसलिए आप लोग यहाँ पे बाइक राइड कर रहे हैं, because आप कार में भी राइड कर सकते थे, आप सिटी बस भी ले सकते थे, आप ट्रेन भी ले सकते थे, लेकिन ये नज़ारे जो हैं वो आप यहाँ पे एंजॉय कीजिए, ठीक है। बहुत बड़ा बड़ा रास्ते में लिखा हुआ आता है। और हाँ, कोई नई सिटी है, नई सिटी है, बहुत बड़ी सिटी है और आप उसमें navigation लगा रहे हैं, तो उसमें ऐसा करो कि आप मोबाइल में ही जो है गूगल मैप चालू करके रख लो, because उसमें भी ऐसे ही होता है, वो यही बोलेगा कि 7-8 किलोमीटर बाद टर्न लेना है, यहाँ से टर्न लेना है, तो इतना तो आप जो है बिल्कुल आराम से याद कर सकते हैं। और एक टैंक बैग तो आप लेंगे ही लेंगे, अगर आप लोग लगेज कैरी कर रहे हैं छोटा बहुत ज़्यादा, तो टैंक बैग में अपना मोबाइल जो है 1-2 घंटे के लिए जब तक आप सिटी में है तब तक उसको लगा के यहाँ पे रखो। एक और चीज़ दोस्तों, ब्लूटूथ कनेक्शन कोई ऐसा फ्री में नहीं है, आपकी बैटरी ड्रेन कर रहा है, आपके मोबाइल की स्पेशली बैटरी ड्रेन कर रहा है। और देखो आजकल क्या है, मेजोरिटी ऑफ the bikes या फिर scooty ले लो, उसमें चार्जिंग का ऑप्शन है, लेकिन आप क्या कोशिश करते हो भाई मोबाइल की बैटरी जितनी बच जाए उतना ज़्यादा अच्छा है। तो उस केस में कोशिश करो ये ब्लूटूथ ब्लूटूथ ये सारी जो चीज़ें हैं, it's all fancy features, once in a while ठीक ठाक लगता है, बट In the majority of the use case I don't think so कि उतना ज़्यादा रियलिस्टिक सेंस है इन सब चीज़ों का। और हाँ, कुछ bikes में इनबिल्ट जीपीएस आता है, that's an entire different category जो कि प्रीमियम bikes होती हैं, ठीक है। तो उनमें बाकायदा सब कुछ बड़ी बड़ी डिस्प्ले पे दिखता है कि अपन कहाँ जा रहे हैं, ये सब चीज़ें हैं। बट फॉर the rest ये जो bikes हैं, बजट bikes जो आपको प्रीमियम जैसा, प्रीमियम नहीं, प्रीमियम जैसा फीचर ऑफर करने की कोशिश कर रही है ना, ये मुझे लगता है कि उतना ज़्यादा इफेक्टिव यहाँ पे नहीं है। एंड पर्सनली स्पीकिंग दोस्तों, दस हज़ार किलोमीटर में मैंने शुरुआत में ही शायद से एक बार यूज़ किया हुआ होगा कि भाई चलो यूज़ करते हैं, मज़ा आएगा। जब मैं यहाँ से I think दो सौ किलोमीटर के राइड पे गया था, उसमें मैंने कुछ घंटा उसको यूज़ किया होगा, फिर मैं उससे परेशान हो गया, फिर मैंने चुपचाप मोबाइल को जेब में रखा और मोबाइल में जेब में रखा और कुछ किलोमीटर बाद में जैसी पंद्रह बीस मिनट बाद मोबाइल फिर से खोल लेता था, देख लेता था। अब मेरे को आदत सी हो गई, अब तो टैंक बैग भी आ गया तो उसमें मैं मोबाइल चार्जिंग पे भी लगा देता हूँ और साथ में इसमें भी यहाँ पे रहता है। तो दैट्स it friends, almost मेरी सारी जर्नी विदाउट bluetooth connectivity के ही गई है। मुझे नहीं पता करना यार कि गाड़ी का एवरेज कितना है, सामने डिस्प्ले पे लिखा आ रहा है, सामने डिस्प्ले पे लिखा आ रहा है कि आपकी ट्रिप ए कितनी है, ट्रिप बी कितनी है। मुझे नहीं कॉल करना किसी को, मुझे नहीं करना सेंड एसएमएस किसी को अर्जेंटली। ये सब करने के लिए मेरे पास बहुत बड़ा रोड है जहाँ पे मैं आराम से रुक सकता हूँ और जहाँ पे मैं सब चीज़ें आराम से कर सकता हूँ, taking care of my safety. उम्मीद है दोस्तों मेरे इस वीडियो से आपको काफ़ी वैल्यू मिली होगी। Do consider subscribing to my channel. Thank you, have a nice day.